आप सबको मेरा नमस्कार। आज की इस क्लास में sample question paper class tenth Hindi A code zero zero two term two को सॉल्व करेंगे। देखेंगे कि निर्धारित शब्द सीमा में कैसे एक बेहतरीन क्वेश्चन पेपर हम सॉल्व कर सकते हैं। इसमें जो टाइम मिला है आपको दो घंटे का है। इसमें जो मैक्सिमम मार्क्स हैं फोर्टी हैं। इसमें दो खंड हैं, खंड क और खंड ख। इसमें सभी क्वेश्चन सॉल्व करना अनिवार्य है और इसमें बोला गया है कि आप सीक्वेंस के अनुसार ही सॉल्व करें। इसमें हैंड राइटिंग का विशेष ध्यान देना है और क्लीन और नीट होना चाहिए आपका जो आंसर कॉपी है वो। खंड क में कुल तीन प्रश्न हैं, जो इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं उनको फॉलो करते हुए सभी प्रश्नों को हल करना है। खंड ख में चार प्रश्न हैं, सभी प्रश्नों के साथ विकल्प दिया हुआ है। आपको निर्देशानुसार विकल्प का ध्यान करते हुए चार प्रश्नों को इसमें हल करना है। तो चलिए खंड क को शुरू करते हैं। यह जो है ना पाठ्य पुस्तक वह पूरक पाठ्य पुस्तक से लिया गया है। इसमें कुल बीस अंक हैं। इसमें प्रश्न एक में सभी को देखिएगा, ध्यान देखिए कि 25 से 30 शब्दों में ही लिखना है। इसमें चार क्वेश्चन आपको हल करने हैं दो दो मार्क्स के, जिसमें आठ मार्क्स आपको मिलेगा। इसमें प्रश्न क है, फादर कामिल बुल्के संकल्प से सन्यासी थे, मन से नहीं। लेखक की इस कथन के आधार पर सिद्ध कीजिए कि फादर का जीवन परंपरागत सन्यासियों से किस प्रकार अलग था। इसका उत्तर है, फादर कामिल बुल्के संकल्प से सन्यासी थे, मन से नहीं, क्योंकि वे प्रियजनों के प्रति समूह रखते थे, संकट के समय सहानुभूति रख उन्हें ढाढ़स देते थे। प्रश्न ख है, फादर की उपस्थिति लेखक को देवदार की छाया के समान क्यों लगती थी? पाठ के आधार पर सिद्ध कीजिए। उत्तर एक का ख है, फादर की उपस्थिति लेखक को देवदार की छाया के समान लगती थी क्योंकि वे मानवीय गुणों से लबालब थे, जिनमें अपनत्व, ममत्व, करुणा, प्रेम, वात्सल्य तथा सहृदयता थी। ग है, क्या सनक सकारात्मक भी हो सकती है? सकारात्मक सनक की जीवन में क्या भूमिका हो सकती है? सटीक उदाहरणों द्वारा अपने विचार प्रकट कीजिए। उत्तर एक का ग है, हाँ, सकारात्मक सनक के कारण व्यक्ति अपना लक्ष्य पाए बिना नहीं रुकता है। बिहार के दशरथ मांझी ने सनक के कारण पहाड़ काटकर वजीरगंज अस्पताल की दूरी कम कर दी। घ है, लखनवी अंदाज शीर्षक की सार्थकता तर्क सहित सिद्ध कीजिए। उत्तर एक का घ है, लखनवी अंदाज शीर्षक की कथानक से पूर्णतः संबद्धता है, क्योंकि इसमें नवाब साहब झूठी शान दिखाने के लिए खीरे के फांके सूंघ कर खिड़की के बाहर फेंक देते हैं। प्रश्न दो है, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर 25-30 शब्दों में लिखिए। तो इसमें भी शब्द सीमा का ध्यान रखते हुए हमको हल करना है। प्रश्न क है, उत्साह कविता के शीर्षक की सार्थकता तर्क सहित स्पष्ट कीजिए। उत्तर दो का क है, उत्साह कविता का शीर्षक सार्थक है क्योंकि यह एक आह्वान गीत है। इस कविता का सृजन समाज में क्रांति और उत्साह की भावना का संचार करने के लिए किया गया है। ख है, इस सत्र में पढ़ी गई किस कविता में फागुन के प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन किया गया है, उसे अपने शब्दों में व्यक्त कीजिए। उत्तर दो का ख है, निरालाकृत अट नहीं रही है कविता में फागुन के प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन किया गया है। इस कविता में फागुन की सर्वव्यापक आभा और उसके अद्भुत सौंदर्य का मनोरम वर्णन किया गया है। ग है, इस सत्र में पढ़ी गई किस कविता में कोरी भावुकता न होकर जीवन में संचित किए गए अनुभवों की अनिवार्य सीख है। कविता के नाम के साथ कथन की पुष्टि के लिए उपयुक्त तर्क भी प्रस्तुत कीजिए। उत्तर दो का ग है, ऋतुराजकृत कन्यादान कविता में माँ कन्या की विदाई के समय केवल भावुकता का प्रदर्शन नहीं करती, बल्कि लड़की जैसा न दिखने की सीख देती है। घ है, इस सत्र में पढ़ी गई किस कविता की अंतिम पंक्तियाँ आपको प्रभावित करती हैं और क्यों, तर्क सहित स्पष्ट कीजिए। उत्तर दो का घ है, ऋतुराजकृत कन्यादान की अंतिम पंक्तियाँ आग रोटियाँ जीवन के ने प्रभावित किया, क्योंकि इसमें जीवन की कठिनाइयों का सामना करने और वस्त्र और आभूषण को बंधन मानने की सीख दी गई है। प्रश्न तीन है, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर लगभग साठ शब्दों में लिखिए। तो देखिए इसमें शब्द सीमा जो है ना साठ है, इसको ध्यान देना है। प्रश्न क है, माता का अंचल पाठ में वर्णित बचपन और आज के बचपन में क्या अंतर है? क्या इस अंतर का प्रभाव दोनों बचपनों के जीवन मूल्यों पर पड़ा है? तर्क सहित स्पष्ट कीजिए। उत्तर तीन का क है, माता का अंचल पाठ में वर्णित बचपन और आज के बचपन में अंतर है। पहले खेत खलिहानों और खुले में खेलने की जगह थी, जबकि अब बचपन कमरे तक सीमित हो गया है। पहले संयुक्त परिवार में बड़ों का प्रेम और समय के साथ संस्कार मिलता था, जबकि अब एकल परिवार में माता पिता की व्यस्तता से संस्कारों में गिरावट आ चुका है। ख है, जॉर्ज पंचम की नाक पाठ में निहित व्यंग को स्पष्ट करते हुए बताइए कि मानसिक पराधीनता से मुक्ति पाना क्यों आवश्यक है। उत्तर तीन का ख है, जॉर्ज पंचम की नाक पाठ में व्यंग्य के आधार पर बताया गया है कि सत्ता से जुड़े लोग मानसिक पराधीनता के शिकार हो चुके हैं, जिससे सरकारी तंत्र में नीचे से ऊपर तक भ्रष्टाचार व्याप्त हो चुका है। देश के सच्चे सम्मान और स्वाभिमान की रक्षा के लिए मानसिक पराधीनता से मुक्ति पाना आवश्यक है। ग है, नदी, फूलों, वादियों और झरनों के स्वर्गिक सौंदर्य के बीच किन दृश्यों ने लेखिका के हृदय को झकझोर दिया? साना साना हाथ जोड़ी पाठ के आधार पर उत्तर लिखिए। उत्तर तीन का ग है, नदी, फूलों, वादियों और झरनों के स्वर्णिम सौंदर्य के बीच आजीविका के लिए स्थानीय महिलाओं का अपनी पीठ पर बच्चे लादकर मार्ग बनाने के लिए पत्थर तोड़ने की व्यवस्था, अद्वितीय सौंदर्य के बीच भूख और जीवित रहने के लिए लड़ी जाने वाली जीवन की अंग जैसी संवेदनाओं को झकझोर देने वाली अनुभूति ने लेखिका के हृदय को झकझोर दिया। खंड ख रचनात्मक लेखन खंड, जिसमें कुल बीस अंक हैं, उसमें प्रश्न चार में बोला गया है कि निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किसी एक विषय पर संकेत बिंदुओं के आधार पर लगभग 150 शब्दों में अनुच्छेद लिखिए। ये इसमें पाँच नंबर आपको मिलेंगे। इसमें क है कोरोना काल और ऑनलाइन पढ़ाई। तो इसमें संकेत बिंदु ध्यान से देखिएगा आप लोग, इसी के ऊपर लिखना है, जैसे कि मैंने लिखा हुआ है कि भूमिका है, लॉकडाउन की घोषणा है, ऑनलाइन कक्षाओं का आरंभ है, इसके लाभ, ऑफलाइन कक्षाओं से तुलना, तकनीकी से जुड़ी बाधाएँ और निष्कर्ष। साथ ही साथ ध्यान दीजिएगा जो शब्द सीमा है 150 शब्द है ना, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो फिर आपके मार्क्स कटेंगे। तो चलिए इसको देखते हैं। तो सबसे पहले लिखेंगे शीर्षक को, कोरोना काल और ऑनलाइन पढ़ाई। फिर इसका पहला बिंदु है भूमिका। कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस के तेज़ी से फैलने के कारण संपूर्ण मानवीय गतिविधियों को रोकना आवश्यक हो गया। संक्रमण से बचाव का एकमात्र उपाय लॉकडाउन था। फिर इसमें दूसरा बिंदु है लॉकडाउन की घोषणा। 24 मार्च 2020 को प्रधानमंत्री मोदी जी ने संपूर्ण भारत में लॉकडाउन की घोषणा की, जिससे धारा 144 के कारण बच्चों और बड़ों को घर में रहना पड़ा। फिर तीसरा बिंदु है ऑनलाइन कक्षाओं का आरंभ। लॉकडाउन के साथ ही सभी शैक्षणिक गतिविधियां ऑनलाइन द्वारा की जाने लगीं, जिससे बिना संपर्क में आए घर से ही कक्षाओं का संचालन होने लगा। फिर यहाँ पे एक स्लोगन मैंने लिखा है, कोरोना ने दिया सबको ये मौका, कोरोना ने दिया सबको ये मौका, एक बार में पहुँचाया ऑनलाइन शिक्षा, एक बार में पहुँचाया ऑनलाइन शिक्षा। फिर इसके बाद अगला बिंदु है इसके लाभ। इससे विद्यार्थियों में कोरोना का प्रसार कम हुआ, वे बिना संपर्क में आए शिक्षा प्राप्त करने लगे। करोड़ों विद्यार्थियों के साथ शिक्षकों को तकनीक को सीखने और उपयोग करने का अवसर मिला। आगे मैंने एक स्लोगन लिखा है, सबने सीखा नवाचार, सबने सीखा नवाचार, करने लगे ऑनलाइन व्यवहार, सबने सीखा नवाचार, करने लगे ऑनलाइन व्यवहार। अगला जो इसमें बिंदु है ऑनलाइन कक्षाओं से तुलना। तो ऑनलाइन कक्षाओं का प्रभाव ऑफलाइन कक्षाओं की तुलना में कम होता है, क्योंकि इसमें विद्यार्थी शिक्षक के सामने में नहीं होते हैं, साथ ही खेलकूद और सांस्कृतिक गतिविधियां बंद हो जाती हैं। अगला बिंदु है तकनीकी से जुड़ी बाधाएं। हमारे देश में सभी विद्यार्थियों तक नेटवर्क, मोबाइल और अन्य ऑनलाइन के साधन उपलब्ध नहीं हैं, जिससे निर्धन और दूरस्थ अंचल के विद्यार्थियों, विशेषकर बालिकाओं पर ऑनलाइन शिक्षा का अनुकूल प्रभाव नहीं पड़ा है। निष्कर्ष, ऑनलाइन पढ़ाई ऑफलाइन पढ़ाई का विकल्प नहीं हो सकता है, फिर भी सभी तक नेटवर्क और संसाधन पहुंचाकर इसे और प्रभावी बनाया जा सकता है। खंड ख में अनुच्छेद में मानव और प्राकृतिक आपदाओं के ऊपर अनुच्छेद लिखना 150 शब्दों में। इसमें संकेत बिंदु हैं, जैसे भूमिका है, प्रकृति और मानव का नाता है, मानव द्वारा बिना सोचे विचारे प्रकृति का दोहन है, कारण एवं प्रभाव, प्रकृति के रौद्र रूप के लिए दोषी कौन और निष्कर्ष। इन्हीं बिंदुओं के ऊपर हमको लिखना है, तभी हमारे पूरे नंबर मिलेंगे। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे लिखा जाए। अनुच्छेद में ख अनुच्छेद है मानव और प्राकृतिक आपदाएं। तो 150 शब्दों में इसको मैंने लिखा है। तो इसका भूमिका पहला बिंदु है कि आज मानव की बढ़ती जनसंख्या और आधुनिक जीवन शैली ने पृथ्वी के पर्यावरण संतुलन को नष्ट कर दिया है। औद्योगिकरण ने ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाया है, जिससे कहीं बाढ़ और कहीं सूखा जैसी प्राकृतिक आपदाएं आम हो गई हैं। इसका दूसरा बिंदु है प्रकृति और मानव का नाता। प्रकृति ने सदैव मानव को अपने गोद में पाला है। प्रकृति मानव की माँ है, जो जन्म से पहले और मरने के बाद की सभी ज़रूरतों को पूरा करती है। आगे मैंने स्लोगन लिखा है, प्रकृति के बिना जीवन अधूरी है, प्रकृति के बिना जीवन अधूरी है, मानव को प्रकृति रक्षा जरूरी है। प्रकृति के बिना जीवन अधूरी है, मानव को प्रकृति रक्षा जरूरी है। इसमें अगला बिंदु है मानव द्वारा बिना सोचे विचारे प्रकृति का दोहन। आज मानव अपने लालच को पूरा करने प्रकृति का अंधाधुंध दोहन कर रहा है। प्रकृति के किसी भाग को मानव ने नहीं छोड़ा है। जल, वायु, आकाश, मिट्टी आदि को मानव ने प्रदूषित कर दिया है। आज प्रकृति मानव के अत्याचारों से दम तोड़ रही है। आगे स्लोगन है, दम तोड़ती प्रकृति मानव के अत्याचारों से, दम तोड़ती प्रकृति मानव के अत्याचारों से, विकास के नाम पर हो रहे वज्र प्रहारों से, विकास के नाम पर हो रहे वज्र प्रहारों से। कारण एवं प्रभाव। मानव की बढ़ती जनसंख्या और लालच ने प्रकृति पर बुरा प्रभाव डाला है, जिससे आज प्राकृतिक आपदा आम बात हो गई है। वर्तमान में कोरोना के माध्यम से भी प्रकृति ने मानव समाज के ऊपर गहरा प्रभाव डाला है। अतः आज विकास और प्रकृति में संतुलन आवश्यक है। अगला बिंदु है प्रकृति के रौद्र रूप के लिए दोषी कौन। आज प्रकृति के रौद्र रूप के लिए मानव ही दोषी है। प्रकृति के निरंतर दोहन ने पर्यावरण संतुलन बिगाड़ दिया है। अतः मानव को अपने लालच पर तत्काल नियंत्रण करना चाहिए। अंतिम है निष्कर्ष। प्रकृति है तो हम हैं, प्रकृति नहीं तो हम नहीं। अतः हमें प्रकृति का सम्मान करते हुए अपनी ज़रूरतों को पूरा करना होगा, अन्यथा प्रकृति मानव का पृथ्वी से उन्मूलन कर देगी।
आगे में अंतिम स्लोगन है, जाग जा मौका है, जाग जा मौका है, प्रकृति रक्षा से किसने रोका है। जाग जा मौका है, प्रकृति रक्षा से किसने रोका है। खंड ख रचनात्मक लेखन खंड में ग नंबर है सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा। तो देखिए, सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा के ऊपर 150 शब्दों में जो अनुच्छेद लिखना है उसमें संकेत बिंदु हैं भूमिका, सड़क सुरक्षा से जुड़े कुछ प्रमुख नियम, सड़क सुरक्षा के नियमों की अनदेखी से होने वाली हानियाँ, इन्हें अपनाने के लाभ और निष्कर्ष। इन्हीं के ऊपर हमको अनुच्छेद लेखन करना है। तो चलिए देखते हैं। अगला अनुच्छेद है सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा, जिसमें पहला बिंदु है भूमिका। तो भारत में सर्वाधिक दुर्घटनाएं सड़क पर होती हैं, जिससे अनेक जीवन की हानियां होती हैं। एनसीआरबी के अनुसार साल 2019 में चार लाख सैंतीस हज़ार तीन सौ छियानवे सड़क हादसे हुए, जिनमें एक लाख चौवन हज़ार सात सौ बत्तीस लोगों की जान गई। ठीक है, आगे मैंने एक स्लोगन लिखा है, सड़क पर हमेशा रहते यमराज, सड़क पर हमेशा रहते यमराज, सावधानी से जो चले वो धर्मराज। सड़क पर हमेशा रहते यमराज, सावधानी से जो चले वो धर्मराज। आगे में सड़क सुरक्षा से जुड़े प्रमुख नियम का बिंदु है, इसमें देखते हैं नियम कौन-कौन से हैं। पहला है दो पहिया वाहन चालक हेलमेट पहने। दूसरा है वाहन को निर्धारित गति पर चलाएं। तीसरा है अनावश्यक ओवरटेक ना करें। चौथा है नाबालिग को वाहन चलाने ना देवें। पांचवा है नशा करके वाहन ना चलाएं। छठा है सीट बेल्ट अवश्य पहनें। इसके बाद जो अगला बिंदु है कि सड़क सुरक्षा के नियमों की अनदेखी से होने वाली हानियाँ। तो सड़क दुर्घटना से जान माल की क्षति होती है। असमय कई जीवन काल के गाल में समा जाते हैं, कई आजीवन विकलांग हो जाते हैं, कई परिवार उजड़ जाते हैं। अगला बिंदु है इन्हें अपनाने के लाभ। पहला है आप भी सुरक्षित रहेंगे और सड़क पर चलने वाले लोग भी। दूसरा है लोग असमय मरने या चोटिल होने से बच जाएंगे। तीसरा है लाखों का खर्चा बचाया जा सकेगा। चौथा है सड़क सुरक्षित बनेंगे। अब निष्कर्ष, अगला बिंदु है निष्कर्ष। हमें सड़क सुरक्षा के नियमों का कड़ाई से पालन करना चाहिए ताकि जीवन रक्षा किया जा सके, जिससे दुर्घटनाएं कम होंगी और जीवन को सृजन का अवसर मिलेगा। इसलिए कहा गया है सावधानी हटी दुर्घटना घटी। प्रश्न पाँच है, आपकी चचेरी दीदी कॉलेज में दाखिला लेना चाहती हैं, किंतु आपके चाचा जी आगे की पढ़ाई न करवाकर उनकी शादी करवाना चाहते हैं। इस बारे में अपने चाचा जी को समझाते हुए लगभग 120 शब्दों में एक पत्र लिखिए। तो देखिए, मैंने बहुत अच्छे से 120 शब्दों के शब्द सीमा में इस पत्र को लिखा है। पत्र लेखन में उत्तर पाँच का क है। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, यहाँ पे हम अपना पता लिखते हैं, यही इसका निर्धारित प्रारूप होता है। यहाँ पे एक सौ छिहत्तर अब्लिक पंद्रह सौ किलो बिहार रायगढ़ छत्तीसगढ़। अगर ये प्रश्न में दिया हुआ है तो प्रश्न का पता लिखेंगे या आप अपने मन से कोई पता लिखेंगे। फिर उसके नीचे में दिनांक लिखते हैं। दिनांक जैसे कि मैं आज के दिनांक पे लिख रहा हूँ बाईस जनवरी टू जीरो क्रॉस क्रॉस। फिर आगे में संबोधन आदरणीय चाचा जी।
सादर चरण स्पर्श। पिछले दिनों आपका पत्र मिला जिसमें आपने जानकी दीदी के विवाह की योजना के बारे में लिखा था। चाचा जी, आपको ज्ञात है कि दीदी पढ़ने लिखने में तेज है। वह अभी विवाह करना नहीं चाहती हैं, बल्कि कॉलेज में दाखिला लेकर आगे की पढ़ाई करना चाहती है। वर्तमान समय में लड़का लड़की का भेदभाव समाप्त हो चुका है। लड़कियां जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में कीर्तिमान स्थापित कर अपना लोहा मनवा चुकी हैं। हमारी संस्कृति में नारियों को देवी का दर्जा दिया गया है। शास्त्रों में भी यत्र पूज्यन्ते नारी तत्र रम्यन्ते देवा का उल्लेख है। इसलिए आप भी दीदी को कॉलेज में दाखिला लेने दें। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि दीदी आपका नाम रोशन करेगी। अंत में चाची जी को प्रणाम और छोटू को प्यार। आपका भतीजा संजय। प्रश्न पाँच का खंड ख है कि आपके क्षेत्र में सरकारी राशन की दुकान का संचालक गरीबों के लिए आए अनाज की कालाबाजारी करता है और कुछ कहने पर उन्हें धमकाता है। इसकी शिकायत करने हेतु लगभग 120 शब्दों में जिलाधिकारी को पत्र लिखिए। तो मैंने इतने ही शब्दों में जिलाधिकारी को पत्र लिखा है। प्रश्न पाँच का दूसरा भाग है, जिसमें भी लिखेंगे उत्तर पाँच। इसको अगर आप चयन करते हैं तो तो सबसे पहले देखिए जिलाधिकारी को संबोधन कैसे करेंगे। सेवा में श्रीमान जिलाधिकारी, रायगढ़ छत्तीसगढ़। यहाँ पे आप अपने हिसाब से कुछ भी लिख सकते हैं। मैंने रायगढ़ छत्तीसगढ़ लिखा है जहाँ से मैं हूँ। फिर यहाँ पे दिनांक, जिस दिनांक को इसको आप लिखेंगे वो दिनांक यहाँ पे डालना है। फिर विषय तो प्रश्न में दिया ही हुआ है, सरकारी राशन दुकान संचालक द्वारा कालाबाजारी करने बाबत। महोदय, यहाँ पे देखिए महोदय करके एक संबोधन जरूर करना है और विषय में भी जो विषय दिया है उसको मेंशन करना है। मैं आपका ध्यान इस पत्र द्वारा केलो विहार रायगढ़ में संचालित सरकारी राशन की ओर आकर्षित करना चाहूँगा या चाहता हूँ। महोदय, हमारे क्षेत्र का राशन दुकान का संचालक गरीबों के लिए आया अनाज उन्हें न देकर ऊंचे मूल्य में बाजार में बेचकर उनकी कालाबाजारी करता है। महोदय, इसके लिए उसने मोहल्ले के असामाजिक तत्वों के साथ साठ-गांठ कर लिया है। राशन के संबंध में शिकायत करने पर वह डरवाता धमकाता है, जिससे गरीब लोगों में भुखमरी की समस्या उत्पन्न हो गई है। खासकर वृद्ध, असहाय और विधवा अत्यंत दुखी हैं। मेरा आपसे प्रार्थना है कि कृपया इस विषय में शीघ्र कार्रवाई करके गरीबों के साथ न्याय करेंगे। सर धन्यवाद। संजय कुमार, केलो विहार, रायगढ़, छत्तीसगढ़। प्रश्न छः है, आपको अपना फ्लैट किराए पर देना है। इसके लिए लगभग पचास शब्दों में एक आकर्षक विज्ञापन तैयार कीजिए। तो उत्तर में क्या करेंगे, सबसे पहले लिखेंगे विज्ञापन लेखन। फिर यहाँ पे एक आयताकार बॉक्स हम लोग को बना देना है। इसके ऊपर में लिखेंगे फ्लैट किराए पर देना है। फिर यहाँ पे एक शेप बना देंगे इस प्रकार से, एक स्लोगन लिखेंगे, कभी ना होंगे लेट ऐसी जगह हमारा फ्लैट। तो कोई भी आकर्षक स्लोगन आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं। यहाँ पे मैंने लिखा है कभी ना होंगे लेट ऐसी जगह हमारा फ्लैट। और फिर जो दायां भाग है उसमें एक चित्र बना देना है इस प्रकार से। देखिए ये फ्लैट का चित्र है, आप भी अपने हिसाब से कोई भी चित्र बना सकते हैं। फिर इसमें सुविधाएं क्या क्या हैं। पहली सुविधा है प्राइम लोकेशन में, ये जो फ्लैट है प्राइम लोकेशन में है। दूसरा है पार्किंग की सुविधा है।
तीसरा है सामने खुला गार्डन है। चौथा है bus stand, railway station, river port के पास। और जो पांचवा है सर्व सुविधा युक्त। फिर नीचे में देखिए यहाँ पे एक शेप बना देना है फिर से, और इसमें एक स्लोगन मैंने लिखा हुआ है कि सबसे बढ़िया फ्लैट लेट बात अटैच, सबसे बढ़िया फ्लैट लेट बात अटैच। तो आप भी अपने हिसाब से कोई स्लोगन दे सकते हैं। फिर नीचे में संपर्क Lochan Patel Raigarh Chhattisgarh, mobile number nine eight two six zero zero cross cross two zero. यहाँ पे कोई भी अपना ओरिजिनल नंबर नहीं देंगे। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो रेट है ना उसको यहाँ पे मेंशन किया हुआ है मैंने, आप भी अपने हिसाब से रेट को मेंशन कर सकते हैं, कीमत को। यहाँ पे एक देखिए शेप बना दिया है, यहाँ पे लिखा है सुनहरा अवसर मात्र पाँच हज़ार में। तो ये जो सुनहरा अवसर और छूट वगैरह रहता है ना, ये विज्ञापन को काफ़ी ज़्यादा गहरा और आकर्षक बना देता है। तो एक बार फिर से देख लीजिए विज्ञापन जो है कैसे दिख रहा है। प्रश्न छठवां का दूसरा भाग है कि आपकी दीदी ने संगीत कला केंद्र खोला है, इसके प्रचार प्रसार के लिए लगभग पचास शब्दों में एक आकर्षक विज्ञापन तैयार कीजिए। तो उत्तर में सबसे पहले विज्ञापन लेखन लिखेंगे यहाँ पे, फिर एक आयताकार बॉक्स बना देंगे जैसे कि मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है। यहाँ पे केंद्र का नाम मैंने दिया हुआ है लता संगीत केंद्र, आप भी अपने हिसाब से कोई नाम दे सकते हैं। फिर यहाँ पे देखिएगा, एक यहाँ पे मैंने शेप बनाया हुआ है और इस शेप के अंदर में आपको लिखना है स्लोगन, क्योंकि स्लोगन जो है ना वो विज्ञापन का जान होता है। भूल ना पाओगे सुरताल, भूल ना पाओगे सुरताल, लता संगीत केंद्र करे कमाल। भूल ना पाओगे सुरताल, लता संगीत केंद्र करे कमाल। और दाएं तरफ एक सुंदर सा चित्र बना दिया है, यहाँ पे एक सिंपल चित्र बना देना है आपको और यहाँ पे लिख देना है लता संगीत कला केंद्र। और यहाँ पे देखिए मैंने बीना का चित्र बनाया हुआ है, यहाँ पे बांसुरी, मृदंग, किसी का भी चित्र आप बना सकते हैं। फिर से देखिए जो बायां भाग है उसमें विशेषताओं को लिखना है। तो इसमें पहली विशेषता है सभी प्रकार की संगीत प्रशिक्षण, दूसरा है नृत्य में कथक, भरतनाट्यम की प्रशिक्षण, तीसरा है बांसुरी, गिटार, तबला की स्पेशल क्लास, चौथा है डिप्लोमा डिग्री कोर्स सुविधा। और नीचे में देखिए फिर से एक शेप बना के एक स्लोगन लिखना है, जो हमारे केंद्र आएगा संगीत में परचम लहराएगा, जो हमारे केंद्र आएगा संगीत में परचम लहराएगा। और नीचे में देखिए संपर्क Lata Patel, Yellow Vihar, mobile number nine eight two six cross cross four two double zero. यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि ओरिजिनल नंबर आपको नहीं देना है। अब प्रश्न छः का ख है कि सामाजिक संस्था सवेरा के नशा मुक्ति जागरूकता अभियान के लिए लगभग पचास शब्दों में एक आकर्षक विज्ञापन तैयार कीजिए। तो इसका उत्तर में सबसे पहले क्या लिखेंगे, विज्ञापन लेखन। आगे में एक बॉक्स बना देना है आयताकार, जैसे कि यहाँ पे मैंने बनाया हुआ है। यहाँ पे लिखेंगे जो नाम दिया हुआ है इसमें सवेरा नशा मुक्ति केंद्र। फिर जो बायां भाग है उसमें इस प्रकार का एक घेरा बना लेंगे आसानी से और यहाँ पे एक स्लोगन लिखेंगे। स्लोगन जो है ना वो विज्ञापन की जान होती है। नशा ने है वो घेरा, मुक्ति दिलाए सवेरा, नशा ने हो घेरा, मुक्ति दिलाए सवेरा। और यहाँ पे देखिए दाएं तरफ इस प्रकार का एक आयताकार बॉक्स बना देना है। इसमें देखिए चित्र बना दिए हैं कि यहाँ पे शराब का बंदी हो रहा है, यहाँ पे ड्रग्स का हो रहा है, यहाँ सिगरेट का हो रहा है और यहाँ तंबाकू के पत्ते का हो रहा है। विशेषताएं, अब नशा मुक्ति केंद्र की विशेषताएं क्या क्या हैं कि मानसिक मनोबल बढ़ाना, कि मानसिक मनोबल बढ़ाता है। दूसरा है खुद पर नियंत्रण रखना सिखाना, यहाँ पे खुद पर नियंत्रण रखना सिखाया जाता है। तीसरा है केंद्र में रख कर इलाज करना, केंद्र में ही मरीज को रख के इलाज किया जाता है। चौथा जो है ना एक्सपर्ट डॉक्टर से, से इलाज, और यहाँ पे एक्सपर्ट डॉक्टर से इलाज किया जाता है। आगे देखिए यहाँ पे एक स्लोगन मैंने एक बॉक्स बना के लिखा है, जब नशा का हो अंधेरा, नशा मुक्ति दिलाए सवेरा। जब नशा का हो अंधेरा, नशा मुक्ति दिलाए सवेरा। आगे में संपर्क है नशा मुक्ति केंद्र क ख ग रायगढ़ छत्तीसगढ़। प्रश्न छः का सेकंड पार्ट है कि बहुत कम कीमत में स्मार्टफोन बनाने वाली कंपनी के लिए लगभग 50 शब्दों में एक आकर्षक विज्ञापन तैयार कीजिए। तो उत्तर है विज्ञापन लेखन। जैसे कि आपको मालूम होगा कि विज्ञापन लेखन में विज्ञापन लेखन को पहले लिखते हैं, फिर एक आयताकार बॉक्स बना देंगे। तो यहाँ पे जो मैं विज्ञापन लेखन में सस्ते मोबाइल फ़ोन या स्मार्टफोन के लिए कर रहा हूँ वो है रेडमी फ़ोन। यहाँ पे रेडमी फ़ोन लिख देंगे। फिर आगे देखिए पास पास दूर दूर रेडमी सबसे मशहूर। तो यहाँ पे विज्ञापन की जो आत्मा होती है, स्लोगन होती है, तो यहाँ पे इस प्रकार का आप आकृति बना देंगे आकर्षक और एक स्लोगन लिख देंगे। फिर उसके बाद विज्ञापन लेखन में एक चित्र बनाना आवश्यक होता है, जिससे पता चलता है कि विज्ञापन जो है ना किसका है और खरीदने वालों को काफ़ी ज़्यादा आकर्षक लगता है। यहाँ पे देखिए मैंने एक चित्र बनाया हुआ है फ़ोन का, रेडमी फ़ोन का। तो आप भी अपने हिसाब से एक चित्र ज़रूर बनाएं। उसके बाद देखिए फिर से बाएं भाग में विशेषताएं लिखते हैं। इसमें बारह जी बी रैम है, एक सौ चालीस जी बी मेमोरी है और छः दशमलव पाँच इंच स्क्रीन है। फिर इसमें चालीस मेगापिक्सल कैमरा है और ड्यूल सिम है। कोई ऑफर है, कोई डिस्काउंट है या कोई चीज़ एकदम विज्ञापन को आकर्षित करने वाला है, उसको एक जगह में इस प्रकार से हम लोग विशेष आकृति बना के लिखते हैं। जैसे इसका जो है ना कीमत है सस्ता है, तो मात्र दस हज़ार में सारी सुविधाएं आपको यहाँ पे मिल रही हैं। फिर आखिरी में एक स्लोगन लिखते हैं जिससे जो है ना काफ़ी ज़्यादा आकर्षक लगे हमारा विज्ञापन। तो यहाँ पे देखिए इस प्रकार का आप आकृति बना दें, अपने हिसाब से भी बना सकते हैं, मैंने इस प्रकार से बनाया हुआ है। और यहाँ पे लिखें कि फ़ोन की हो तमन्ना रेडमी ही लेना, फ़ोन की हो तमन्ना रेडमी ही लेना। और नीचे में संपर्क में पता आप लिखें, अगर पता नहीं दिया तो अपने मन से लिख सकते हैं, अगर क्वेश्चन में पता दिया है तो उसके यहाँ पे लिखना ज़रूरी है। तो यहाँ पे है पटेल मोबाइल, सतीगुड़ी चौक, रायगढ़, छत्तीसगढ़। प्रश्न सात का क है, राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा एन टी एस ई में पहला स्थान प्राप्त करने पर अपने मित्र को लगभग 40 शब्दों में शुभकामना संदेश लिखिए। तो इसमें सबसे सीमा जो है ना वो 40 है। उत्तर सात का क है, यहाँ पे शुभकामना संदेश को लिखना है, तो यहाँ पे हेडिंग में लिखेंगे शुभकामना संदेश, दिनांक, जैसे इसको मैं बाईस एक को लिख रहा हूँ तो जिस डेट पे आपको रहेगा वहाँ पे आप लिखेंगे। समय प्रातः दस बजे। यहाँ पे अगर एक स्लोगन लिखते हैं तो शुभकामना संदेश काफ़ी आकर्षक हो जाता है। मैंने लिखा है, यूं ही परिश्रम करते जाएं, सदैव आप प्रथम आएं। प्रिय मित्र, राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा एन टी एस ई में प्रथम स्थान प्राप्त करने पर हार्दिक बधाई। आप इसी प्रकार आने वाली सभी परीक्षाओं में प्रथम रहें, यही मेरी ईश्वर से प्रार्थना है। तुम्हारा मित्र साहिल। और यहाँ पे ध्यान देना है कि जो शुभकामना संदेश है उसको हमको एक बॉक्स में बनाना है, ठीक है ना। देखिए यहाँ पे एक बॉक्स में मैंने बनाया हुआ है, तो ऐसा एक बॉक्स आप लोग ज़रूर बना लीजिएगा। प्रश्न सात का अथवा है, साहसिक कार्य के लिए बाल वीरता पुरस्कार से सम्मानित होने वाले अपने मित्र को लगभग चालीस शब्दों में बधाई संदेश लिखिए। है बधाई संदेश लेखन के ऊपर है, तो सबसे पहले एक आयताकार बॉक्स बनाना है, उसके अंदर पे यहाँ पे लिख दिया है हेडिंग को बधाई संदेश, फिर यहाँ पे दिनांक बाईस एक के बाद कट कट, तो आपको जो दिनांक दिया रहेगा उसको यहाँ पे लिखना है। समय प्रातः दस बजे, फिर एक स्लोगन लिखना है जिससे काफ़ी आकर्षक हो जाता है, यूं ही वीरता करते जाएं सदैव विजय श्री पावें, यूं ही वीरता करते जाएं सदैव विजय श्री पावें। आगे, प्रिय मित्र, आपको साहसिक कार्य करने के लिए बाल वीरता पुरस्कार से सम्मानित होने पर हार्दिक बधाई। आप इसी प्रकार जीवन में आने वाली बाधाओं का वीरता से मुकाबला करते रहें, यही मेरी ईश्वर से प्रार्थना है। आपका मित्र संजय। प्रश्न सात का ख है, केरल के निवासी अपने मित्र को ओणम के अवसर पर लगभग चालीस शब्दों में एक बधाई संदेश लिखिए। सबसे पहले आपको एक बॉक्स बना लेना है, आयताकार बॉक्स। यह जो है ना बधाई संदेश है, तो यहाँ पे बधाई संदेश लिखना है। फिर दिनांक, जैसे यहाँ पे मैंने लिखा है बाईस एक क्रॉस क्रॉस, तो जो दिनांक पे आपका एग्जाम रहेगा उसको लिखेंगे। समय प्रातः दस बजे, समय अपने हिसाब से आप लिख सकते हैं। फिर यहाँ से संदेश शुरू होगा। प्रिय मित्र, आपको और आपके पूरे परिवार को मेरी ओर से ओणम की कोटि कोटि बधाइयाँ। ओणम के अवसर पर आपका जीवन उल्लास से भर जाए, ईश्वर से मेरी यही प्रार्थना है। आपका मित्र राघव। प्रश्न सात का ख का अथवा है, भैया भाभी की पहली वैवाहिक वर्षगांठ पर लगभग चालीस शब्दों में एक शुभकामना संदेश लिखिए। तो देखिए प्रश्न शुभकामना संदेश के ऊपर है, तो यहाँ पे लिख देंगे हेडिंग में शुभकामना संदेश, और यहाँ पे अनिवार्य रूप से एक आयताकार बॉक्स बनाएंगे, क्योंकि ये शुभकामना संदेश या संदेश लेखन में आयताकार बॉक्स अत्यंत अनिवार्य होता है। फिर यहाँ पे लिखेंगे दिनांक बाईस एक बीस क्रॉस क्रॉस, तो दिनांक आपका जो भी एग्जाम का दिनांक रहेगा उसको लिखेंगे। फिर समय है प्रातः दस बजे। फिर यहाँ पे एक स्लोगन लिख देंगे जिससे जो संदेश है काफ़ी आकर्षक हो जाता है, मुबारक हो शादी की वर्षगांठ, सदैव बना रहे आपका साथ। तो मुबारक हो शादी की वर्षगांठ, सदैव बना रहे आपका साथ। आगे में संदेश लेखन शुरू करेंगे। आदरणीय भैया भाभी को शादी की वर्षगांठ की कोटि कोटि बधाई।
आपकी जोड़ी राम सीता जैसी है। आप दोनों सदैव साथ रहते, जीवन को खुशियों से सराबोर करते रहें। आपका भाई आजम।